दोस्तों, पिछले वीडियो में आपको याद होगा, पहले तो माफ़ी चाहता हूँ, मुझे ये पहनना पड़ रहा है क्योंकि थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया है आँख में <laughs> तो मुझे ये पहनना पड़ रहा है। आपको याद होगा पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि एक दो दिन तो ये चुका में रुके थे और उसके बाद में फिर Jim Corbett साहब नैनीताल चले गए थे। इन्होंने सात तारीख को सैम गांव छोड़ा था, याद होगा आपको, सात तारीख को सैम गांव छोड़ा था और बारह नवंबर को Thaak(थाक) में बाघ ने एक आदमी को मार दिया। दोस्तों, सबसे पहले तो आप सबका स्वागत करता हूँ Uttaranchal diaries में। दीदियों, बहनियों, नानतीनों, दाजू, भुला, सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे, मज़े में होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। बिल्कुल यही होना चाहिए, सभी लोग एंजॉय करें लाइफ को, मज़े में रहें। चलिए आते हैं स्टोरी में। तो Thaak(थाक) गांव में जो है बारह तारीख को एक आदमी को मार दिया। अच्छा, उन दिनों ये अपने समर हाउस नैनीताल में आ गए थे, सॉरी कालादूंगी में आ गए थे, विंटर हाउस पे। इनके दो घर थे, समर गर्मियों में ये नैनीताल और जाड़ों में कालादूंगी आ जाते थे, तो ये कालादूंगी आ गए थे। अच्छा, ये और ये जो खबर थी ये इनको एक डिविजनल ऑफिसर जो फॉरेस्ट के थे उन्होंने इनके पास में ये मैसेज करवाया था, टेलीफोन करवाया था कि साहब वहाँ Thaak(थाक) गांव में एक आदमी को मार दिया गया है। चौबीस नवंबर की शाम को ये चुका पहुंच गए। इनका इरादा ये था कि यहाँ पे ये कुछ नाश्ता करेंगे और नाश्ता करके ये Thaak(थाक) चले जाएंगे। लेकिन जब ये यहाँ पहुँचे तो यहाँ इनको बड़ी एक अजीब सी खबर सुनने के लिए मिली। वो खबर ये थी कि साहब आप तुका तुका जाने ये Thaak(थाक) गांव जाने की बात कर रहे हैं, कैसी बात कर रहे हैं, Thaak(थाक) गांव तो पूरा खाली हो गया है। इस बाघ के खौफ से, इसके डर से जो है Thaak(थाक) गांव वाले सब वहां से छोड़ के चले गए हैं। Thaak(थाक) गांव बिल्कुल खाली पड़ा हुआ है। देखिए, आप तो एक बारी को बच जाएंगे, आपके पास में घर है, लेकिन आप अपने आदमियों का तो सोचिए कि उनका क्या होगा। तो ये आपके लिए वहां पर कैंप लगाना सुरक्षित नहीं है। Jim Corbett साहब को भी लगा भाई हाँ भाई बात तो सही कह रहा है। अच्छा, इनके आदमी अभी तक पहुंचे नहीं थे, तो तब तक मुखिया ने जो है इनको एक एरिया चुका में दिखाया जहाँ पे कि कैंप लगाया जा सकता था, जो थोड़ा सेफ एरिया था। और अभी आजकल इन दिनों में जो है हज़ारों आदमी ये आए हुए थे चुका में के आसपास में, और कुछ आने वाले थे, तो उनकी वजह से यहाँ पे बहुत शोर शराबा रहता। वो वनों को काटने के लिए मैंने बताया था ना कि वनों को कटान का वो टाइम था, युगांडा लकड़ी भेजी जानी थी, तो बहुत शोर शराबा रहता। तो इसलिए जो है ये जो जगह थी ये थोड़ा शांत थी और ये वातावरण इनके कैंप के लिए बिल्कुल सूट करता था।
टनकपुर तहसीलदार को रिक्वेस्ट करके इन्होंने तीन भैंसें जो है मंगवा ली थी अपने पास। उनसे रिक्वेस्ट करी थी कि भाई आप तीन भैंसें भेज दीजिएगा, तो उन्होंने तीन भैंसें भेज दी थी जो एक रात पहले चुका पहुंच गई थी। ये इन्होंने एक भैंसे को लिया और उसको लेकर के ये Thaak चले गए। मुखिया ने बताया था इनको कि किस तरह से वो आदमी को मारा गया था, और मज़ेदार बात ये थी कि मुखिया खुद जो है बाल बाल बचा था। अब मुखिया के साथ क्या घटना हुई थी वो मैं आपको बताता हूँ। पहले मुखिया अपने घर से कुछ दूर अपने खेत में गया था। उसका जो वो करीब आधा एकड़ का जो खेत था वो तीन ओर जो है पहाड़ों से घिरा हुआ था और बीच में उसका एक आधा एकड़ का खेत था जहाँ पे उसने अदरक लगाई हुई थी। तो अदरक की गांठ खोदने के लिए या अदरक निकालने के लिए अपनी पोती को साथ लेके गया था और दोनों जने खेत पे काम कर रहे थे। मुखिया की जो बीवी थी वो छत पे अपने घर पे चावल सुखा रही थी और वहां से उनको देख भी रही थी। वो करीब डिस्टेंस ढाई सौ तीन सौ गज की रही होगी खेत और घर के बीच की। अचानक जो मुखिया की वाइफ थी वो बड़ी जोर जोर से चिल्लाने लगी, अरे तुमको दिखाया सुनाई नहीं पड़ता है क्या, बहरे हो गए हो क्या, अरे सुनो। तो मुखिया ने देखा उसकी तरफ क्या हो गया, बोला तुम सुन नहीं रहे हो, बहरे हो गए हो, वो ऊपर चिड़िया हैं, वो तीतर वो जोर जोर से चिल्ला रहे हैं वहां पे, देखो सुनो। अब मुखिया का ध्यान गया तो उसने अपने पोती का हाथ पकड़ा और भागना शुरू किया घर की तरफ। वो भाग रहा है पोती को पकड़ के और उसकी वाइफ चिल्ला रही है, भागो और तेज भागो। उसने क्या किया, उसने देख लिया था कि एक कोई भूरा सा जानवर जो है झाड़ियों से निकल रहा है और उनके खेत की तरफ आ रहा है, तो वो चिल्ला रही थी भागो भागो। खैर ये दोनों तो सुरक्षित घर पहुंच गए, मुखिया और उसकी पोती। उसके आधे घंटे के बाद में उस बागिन ने एक आदमी को मार दिया। वो आदमी एक पेड़ से लकड़ी काट रहा था, एक पेड़ से लकड़ी काट रहा था। जिस तरह से मुखिया ने वर्णन किया था वो पेड़ जो है Jim Corbett साहब ने पहचान लिया, क्योंकि भैंस को लेके चले गए थे ना Thaak में। वो एक टेढ़ा मेढ़ा पेड़ था और दो खेत जो सीढ़ीदार खेत होते ना, ऐसे होते सीढ़ीदार खेत, तो जो ऐसे खेत आया फिर नीचे होके फिर ऐसा आया, तो जो ये वाला हिस्सा जो होता है दीवार वाला, उसमें उस खेत ऊपर वाले खेत में किनारे पे था और आ, आ, पेड़ पूरा ऊपर वाले खेत में सीधा खड़ा हुआ था और टेढ़ा मेढ़ा पेड़ था। वो आदमी एक हाथ से टहनी पकड़े हुए था और दूसरे हाथ से टहनी को काट रहा था। पीछे से बागिन आई, वो उसने भी अपने दोनों पंजे से ऊपर किया और उस आदमी को पकड़ा, उसको खींचा, खींच के उसको पेड़ से छुड़ाया, नीचे खेत में कूदी। तो ये आ, खेत में कूदी, वहां से भी एक हौज जो मजबूत हौज था उसके ऊपर चढ़ी और वहां से करीब सौ मीटर आगे जाकर के जंगल में अंदर चली गई। अब जो चंद राजा कुमाऊं के चंद राजा जो हुआ करते थे, उन्होंने जो वर्तमान निवासी जो ये Thaak गांव के थे, इनके पूर्वजों को मां पूर्णागिरी मंदिर की सेवा के बदले जो है, मतलब कि सेवा करते हैं, वहाँ के रखरखाव करते हैं, ये Thaak गांव और उसके आसपास की जमीन वगैरह सब इनको दे दी थी। तो इसी वजह से पहले गुरखा और उसके बाद में अंग्रेज, सबसे वादा ले लिया गया था कि यहाँ के निवासियों से आप किसी तरह का राजस्व नहीं वसूलेंगे, मतलब आप कोई टैक्स इनसे नहीं लेंगे। किसी टाइम में ये गांव में जो इनके पूर्वज आए होंगे तो वो झोपड़ियाँ बना के रह रहे होंगे, लेकिन अब ये बहुत संपन्न और संभ्रांत गांव हो गया था। यहाँ पे जो लोगों के घर थे वो बढ़िया बढ़िया हो गए थे, पक्के मकान हो गए थे। पटाल जो होती, जो स्लेट होती है पत्थर की, वो स्लेटों उनके मकानों की छतों में थी। बरामदे वगैरह बड़े सुंदर और स्लेटों से ढके हुए थे। अच्छी खासी दीवारें हुआ करती थी। इन लोगों ने मवेशियों को भी पालना शुरू कर दिया था, काफ़ी मवेशी इनके पास हुआ करते थे। इसके अलावा जो माँ पूर्णागिरी के दरबार में जो चढ़ावा वगैरह जो आता था वो भी सब इनका होता था। तो ये क्षेत्र बहुत संपन्न ये लोग थे, ये क्षेत्र बड़ा संपन्न था। और सबसे अच्छी बात ये थी कि लद्या और शारदा नदियाँ वगैरह होने से जो यहाँ की जो भूमि थी ये भी बहुत उपजाऊ थी, जिसमें समय समय पर तरह तरह की काफ़ी अच्छी मात्रा में फसल होती थी। तो ये बड़ा संभ्रांत एरिया था। कुमाऊं के या गढ़वाल के अपने पहाड़ों के कई गांवों की तरह से जो है Thaak ने भी कई उतार चढ़ाव देखे, जरूर देखे होंगे। हर गांव, हर कोई उतार चढ़ाव हर जगह होते हैं, इसने भी देखे होंगे। लेकिन ये जैसी वीरानगी जो आज Jim Corbett साहब देख रहे थे, शायद इतिहास में कभी Thaak ने या किसी और गांव ने सपने में भी नहीं सोची होगी। लोग इस तरह से गांव को खाली करके भागे थे कि वो घर के दरवाजे तक खुले छोड़ छोड़ गए थे, दरवाजे तक बंद नहीं करे थे उन्होंने। कॉर्बेट साहब बताते कि जब ये पिछली बार यहाँ पे आए थे तब ये गांव उद्योग का केंद्र था, यानी कि इतना संपन्न था, इतना उद्योग था, दूध का, सब्जियों का, कई तरह का व्यापार यहाँ पे होता था। और आज देखो ये पूर्ण तरह अच्छी तरह से वीरान हो चुका है। आदमी तो आदमी, यहाँ के जो जो लोग थे वो अपने मवेशियों को तक लेकर के यहाँ से चले गए थे। इतनी जल्दीबाजी में सब चले गए थे कि आ, उनको दरवाजा बंद करने का टाइम नहीं था। आप सोचिए उस बाघिन ने कितना भयंकर खौफ वहां पे फैला दिया था। कॉर्बेट साहब जब गाँव पहुंचे तो बताते कि एकमात्र बिल्ली वहां पे थी जिसने उनका स्वागत किया। और गांव से जो निकलने की प्रक्रिया थी वो इतनी तेज़ थी कि जो खुले हुए दरवाजे थे और गांव की जो गलियां थी और जो रास्ते थे, गांव में जो घरों के जो बरामदे थे उनमें धूल वूल जमी हुई थी। हर जगह जो है बाघ के पन्नों पक्षी नहीं दिखाई पड़ रहे थे। जैसे इंसानों का गांव नहीं होकर के बाघों का गांव हो, हर जगह बाघ के पंजे, हर जगह। कोई घर ऐसा नहीं था जिसके जिसके बरामदे में बाघ के पांव के निशान ना हो, तो हर जगह निशान छाए हुए थे। बाघिन ने क्या कर रखा था, लोगों के खाली पड़े हुए घरों के अंदर कब्जा कर रखा था। वो बस घर के अंदर घात लगा के बैठी रहती थी, कोई भी आएगा तो दबोच लूंगी। यही जो जो घर थे, जो गांव था, इसके ऊपर जो है मवेशियों के कमरे बने हुए थे। आज ये जहाँ पे मवेशियों के कमरे बने हुए थे वहाँ पे तीतर हो गया, जंगली मुर्गी हो गई और भी कई तरह के पक्षी थे। वो इतनी ज़्यादा संख्या में, Jim Corbett साहब बताते कि मैंने इन पक्षियों को एक साथ इतनी बड़ी संख्या मैंने अपनी ज़िंदगी में पहले कभी नहीं देखी, जो इस बार यहाँ पे आके देखी। और ये सभी पक्षी जो है ये Thaak गांव वालों के पूजनीय थे, इनकी ये पूजा करते थे। इनको मारना यहाँ पे जो है वर्जित था, इनको मार नहीं सकते थे, ये बिल्कुल अलाउ नहीं था कि इनको मारा जाए। वो जो पेड़ था जिस पेड़ से आदमी को ले गए थे, कॉर्बेट साहब को बड़े आसानी से मिल गया। ये वही जहाँ पे बाघिन ने अपना अंतिम शिकार किया था। तो जब ये वहाँ पे गए तो इन्होंने देखा कि नीचे वाला जो खेत है उस पर संघर्ष हुआ है काफ़ी, और खून के सूखे खून के छींटे भी वहाँ पे जो है इनको दिखाई पड़े। यहाँ से बाघिन जो है वो नर्म ज़मीन और खेतों से आदमी को उठाकर, एक मैंने बताया ना वो हैच के ऊपर लगी थी, वहाँ से करीब सौ मीटर आगे, सौ गज आगे करीब घने जंगल में लेके गायब हो गई थी। हालांकि गांव वाले भी उसी रास्ते से गए थे, लेकिन किसी की भी इतनी हिम्मत नहीं हुई या इतनी किसी ने कोशिश नहीं करी कि जा कर के उस आदमी को एक बार देख ले जिसको बाघिन उठा के ले गई है। तो कितना खौफ उस बाघिन का होगा। मैं बार बार इस बात को इसलिए रिपीट कर रहा हूँ कि आप उसके खौफ से थोड़ा सा परिचित हो पाए कि वो कितनी भयानक बाघिन रही होगी। पिछली बार मैंने बताया था कि वो इतनी शक्तिशाली थी कि वो भैंसे को गर्दन से पकड़ के उसको जो है एक चट्टान से दूसरी चट्टान में कूद के चली जा रही थी। तो कितनी मतलब भयानक ये बाघिन रही होगी।
Jim Corbett साहब ने क्या किया कि उसी पेड़ के नीचे थोड़ा सा ज़मीन को खोदा तो वहाँ पे उनको उस पेड़ की जड़ मिल गई। इन्होंने उस जड़ में उस भैंसे को बांध दिया और पास में ही थोड़ा सा भूसे का ढेर था, जो भूसा भैंस को बहुत पसंद होता है, तो उन्होंने काफ़ी सारा भूसा लिया और भैंस के आगे डाल दिया कि भैंस जो है ये भूसे को चरती रहे और रस्सी को तोड़ने का प्रयास ना करे। और जो गांव की जो लोकेशन थी वो जो पहाड़ था उसके उत्तर में था, तो उससे से क्या हुआ, सूरज डूबने के साथ साथ जो है पहाड़ की छाया आने से यहाँ अंधेरा होने लगा था और Jim Corbett साहब अंधेरा होने से पहले इस जगह से निकल के अपना चुका पहुंच जाना चाहते थे। आ, अब क्योंकि रास्ता गांव से होके जाता था, लेकिन खतरा था गांव के अंदर से जाने में, क्योंकि बाघ किसी भी घर के अंदर हो सकता था। तो इन्होंने उस गांव का एक लंबा घेरा काटा और घेरा काट के घरों के नीचे की तरफ आ गए। जैसे पहाड़ पे ये ऊपर घर हैं तो ये नीचे आ गए, अब ये ऊपर नहीं है, नीचे आ गए, नीचे से चलने लगे। और आगे चल के इनको जो है एक जगह एक आम का पेड़ था जिसके नीचे एक पानी का स्रोत था, जिसको हम लोग नौला बोलते हैं। उस नौले में इन्होंने आते टाइम भी पानी पिया था और अभी जाते टाइम भी ये वहाँ पे पानी पीने के लिए रुके और पानी पीने लगे। तो इनकी नज़र पड़ी, जिस जब ये आ रहे थे इनके जो पाँव के निशान थे, एक्चुअली हुआ क्या था, वो आम के पेड़ के नीचे से जो पानी निकलता था वो पानी बहने के बाद में फैल गया था। तो फैल जाने की वजह से वहाँ पे जो है थोड़ा नमी और कीचड़ और इस टाइप का वो हो गया था, तो जहाँ भी पाँव रखो तो पाँव के निशान छप जा रहे थे। तो इन्होंने देखा कि इनके आते हुए जो पाँव के निशान थे उन निशानों के ऊपर एक बाघिन का पाँव का निशान भी है, यानी कि बाघिन इनके पीछा करते हुए आ रही थी। बाघिन ने पानी पिया, पानी पीने के बाद में उसने पगडंडी वाला रास्ता छोड़ दिया था। अब वो एक झाड़ी के अंदर से घुसते हुए एक बिच्छू घास का एक झाड़ था, मतलब शिशुड़ा भ्रूण बिच्छू घास का जो एक बहुत भयानक होती है बिच्छू घास, उसके बारे में कभी और बताऊंगा। उसके बगल से चलते हुए वो एक घर के अंदर घुस गई थी। कॉर्बेट साहब बताते कि बाघिन ने उन्हें भैंस को बांधते हुए देख लिया था और इनका भाग्य अच्छा था कि ये खतरे को भांप गए, ये गांव के रास्ते से नहीं आए और ये लंबे रास्ते से आए। और इनको ये भी डाउट था कि बाघिन इनका पीछा कर सकती है, तो इस अनायास कोई अचानक कोई हमला हो उसके लिए इन्होंने अपने आप को बिल्कुल सतर्क कर रखा था। ये बिल्कुल तैयार थे कि मैं अपने आप को बचा लूँगा, यानी कि बंदूक है राइफल है तो क्या घूमते घूमते चारों दिशाओं में देखते हुए, वो कहते हैं कान नाक आँख तीनों चौकस करके, कान खोल के ताकि हल्की सी भी आहट हो, कहीं भी आहट हो तो तुरंत सुनाई पड़ जाए। आंखें दूर दूर तक नज़र फैला लें, दाएं बाएं आगे पीछे सब जगह इनकी नज़रें रहें। नाक जरा सी भी बाघ की खुशबू आए तो ये एकदम अलर्ट हो जाएं। तो नाक कान नाक, आँख, कान तीनों खुला रख के चल रहे थे। खैर ये कैंप में पहुंच गए। कैंप तक इनका जो है बाघिन ने पीछा किया था, ये प्रूफ हुआ अगले दिन इनको जब इन्होंने बाघ के पाँव के निशान देखे थे। कैंप में आए, रात में खाना ना खाया, उसके बाद ये जो है वहीं जो कैंप फायर इन्होंने किया था, जो लकड़ियाँ जलाई हुई थी, उसके पास जाके बैठ गए और वहाँ पे बैठ के इनको आग की गर्मी और वो सबसे बड़ा आनंद आ रहा था, बड़ा बैठे हुए थे और गर्मी का आनंद ले रहे थे। साथ साथ जो है योजना बना रहे थे कि बाघिन से कैसे निपटा जाए। और बाईस तारीख को जब ये घर से निकले थे तो इन्होंने अपने घर वालों से वादा किया था कि मैं दस दिन के अंदर घर वापस आ जाऊंगा, और ये भी पक्का विचार कर लिया था कि ये मेरा अंतिम शिकार है maneater का, इसके बाद में मैं कभी किसी आदमखोर को मारने नहीं जाऊंगा। इतने सालों से जो ये बाघों को मार रहे थे, नरभक्षी बाघों को मार रहे थे, इनके ऊपर बहुत मानसिक दबाव था, कई विपरीत परिस्थितियां हुआ करती थी, तो जिससे इनको बहुत तनाव रहने लगा था। अब चौदह चौदह घंटे, पंद्रह पंद्रह घंटे जो है पेड़ों में बैठना, भूखे पेट पड़े हुए हैं, बंदूक लेके बैठे हुए हैं, ना खाना सही से हो रहा है, तो मतलब एक वो होता ही है ना। चौगड़ की बाघिन और रुद्रप्रयाग के तेंदुए को जो इन्होंने मारा था, तो उसके लिए तो महीनों तक ये जंगलों में मतलब बहुत परिश्रम इनको इनको करना पड़ा था। अब इनका शरीर और घर वाले भी अब थोड़ा परेशान होने लगे थे, शरीर भी इनको अब थोड़ा परेशान करने लगा था इतना, तो इन्होंने डिसाइड कर लिया था कि यार अब जो है ये maneater नीटर बहुत हो गया, और अगर ये तीस तारीख तक मैंने अगर ये maneater को मार लिया तो ठीक, नहीं मार पाया तो सरकार को जो है बोल दूंगा साहब मेरे बस का नहीं है, आप किसी दूसरे को बुलाओ और अपना काम करवा लो, मैं नहीं कर सकता हूँ। परेशान हो गए थे बहुत। लेकिन आज चौबीस तारीख थी, बताते ये जिस तारीख को ये जो घटना हो रही है, जब कब मैं उसी तारीख के उसी टाइम का जिक्र कर रहा हूँ, तो आज चौबीस तारीख थी और अभी छः दिन और बचे हुए थे। और बागिन के व्यवहार से ये लग रहा था कि वो अब जो है सिर्फ किसी इंसान को खाना चाहती है, अब बड़ी आतुर हो रही है इंसान को मारने के लिए। सामना होना तो पक्का है, आमना सामना इसका और Jim Corbett साहब का होना तो पक्का है। बहुत सारे उपाय थे इस बागिन को मारने के लिए और जिनको एक एक करके आजमाया जा सकता था, ऐसा वो भी नहीं था। जैसे वो एक भैंस को नहीं मारती है तो उसके दो तीन जगह पे भैंसों को बांध दिया जाए। जब उसे कोई इंसान नहीं मिलेगा खाने के, के लिए तो उसे भैंस को मारना ही मारना पड़ेगा, क्योंकि भाई पेट तो भरना ही पड़ेगा। और लास्ट टाइम जब एबिस्टन साहब साथ में थे तब भी यही इन्होंने किया था, इसने बागिन ने भैंसे को मारा था।
इन्होंने बहुत सारी लकड़ियां जला दी थी अपने कैंप में और अभी अपना अंदर जाके सो गए। इतना विश्वास था कि लकड़ियां जो है सुबह तक जलती रहेंगी। इनके टेंट के पीछे जो इनका कैंप, इनका टेंट था, उसके पीछे जो है एक काकड़ बहुत भौंक रहा था, बहुत देर से भौंक रहा था, भौंके जा रहा था। अगला दिन हुआ, इन्होंने देखा कि अभी नाश्ते में थोड़ा टाइम है, तो ये जो है अपनी इन्होंने गन उठाई और कैंप से थोड़ा सा आगे बढ़ गए, वो जो नदी के किनारे रेतीले मैदान की तरफ, आ, कि कोई पाँव के निशान मिल जाएं, कुछ मिल जाएं। सॉरी, ये रास्ता खेतों को छोड़ करके थोड़ी दूर पे जाके झाड़ियों की तरफ को जाता था। तो वहां पे इन्होंने एक नर तेंदुए के निशान देखे, जो कोई बहुत बड़ा तेंदुआ नहीं था, जवान तेंदुआ था, नर तेंदुआ था, नया नया जवान हुआ था, उसके पाँव के निशान थे। और कांकड़ भी इसी को देख करके भौंक रहा था। और वो जो है लधिया नदी को कई बार आर पार कर रहा था, कभी उधर जा रहा था, कभी इधर आ जा रहा था, तो उसका क्या चल रहा था कुछ पता नहीं। और जो ये maneater जो बागिन थी, उसने एक बार सेम की तरफ से आकर नदी को पार किया था, ठीक है। अच्छा, जब ये आए थे उससे कुछ देर पहले यहाँ से एक बड़ा भारी भरकम भालू भी गुजरा था। और ये सब घूम करके जब अपने कैंप में पहुंचे तो वहां पे एक आदमी इनका इंतजार कर रहा था। पता चला कि भाई ये तो ये ठेकेदार है लकड़ियों के लिए, जो व्यापारी है, जो लकड़ियां जो काटनी है उसका ठेकेदार यही है। उसने बताया कि उसके आदमियों ने साहब एक बहुत भयानक विशाल का एक भालू देखा है और वो काम नहीं करना चाह रहे हैं। ये जो भालू है ये बहुत खूंखार है और इतना भयानक है कि उन लोगों ने स्पष्ट कर दिया कि वो अब यहाँ पे काम बिल्कुल नहीं करेंगे, वो छोड़ के जाना चाहते हैं। अब लगभग पाँच हजार लोग चुका और कुमात चौक, कुमात चौक भी एक जो है वहीं पे गांव था, जो चुका के साथ में ही लगभग लगा हुआ गांव था, तो करीब दस हजार लोग यहाँ पे थे। इन सबको का काम चल वही था, लकड़ी को काट करके मोटर रोड तक ले जाने का जो काम चल रहा था। और जहाँ पर सड़क पे काम हो रहा था वहाँ के जो मजदूर थे जो लकड़ी काट रहे थे वो इतनी मतलब चिल्ला रहे थे, इतना हो हल्ला कर रहे थे, इतना शोर शराबा कर रहे थे एक दूसरे की हिम्मत बढ़ाने के लिए, तो जिससे काफ़ी शोर हो रहा था। आरियों के चलने के, कुल्हाड़ियों के चलने के आवाज़ें जो हो रही थी, इसके अलावा जब कोई बड़े बड़े पेड़ जब गिर रहे थे उनके गिरने का जो शोर हो रहा था, और ये सब मिलकर के जो वातावरण हो रहा था उसको कॉर्बेट साहब बताते कि कागज़ में लिखना बड़ा मुश्किल है। वो पाठक गणों को समझना पड़ेगा, यानी कि आपको मेरे को भी समझना है कि हम इमेजिन कर सकती हो किस तरह का शोर हो रहा होगा। धड़ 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 पेड़ गिर रहा था, खट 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 लकड़ियों पे मारा जा रहा है, कर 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 आरी चल रही है और लोग चिल्ला भी रहे हैं, दस हजार आदमी है ना। तो ये यार ये इससे बड़ा परेशान होता है, बार बार गिर जाता है। अच्छा, जो मजदूर थे उनकी जो घबराहट थी वो भी स्वाभाविक थी इस एरिया में, क्योंकि अफवाहें बहुत फैल रही थी यही कि ये जो है आदमखोर बाघ है, बड़ा भयानक है, आ, उससे पता नहीं कितने लोगों को तो खा गया है, कितने लोगों को अधमरा कर दिया है पता नहीं, और आ, मतलब बड़ी अफवाहें उसके ऊपर फैली हुई थी। और लादिया घाटी ही नहीं, ये सिर्फ लादिया घाटी तक ही एरिया नहीं था, ये कलडुंगा और करीब पचास वर्ग किलोमीटर का एरिया इससे आतंकित था। इसका खौफ, इसकी इतनी प्रसिद्धि हो गई थी कि ये इतना करीब एरिया जो है इसने अपना कवर कर लिया था। अब ये लगाइए, जिस एरिया में दस हजार आदमी काम कर रहे हैं वहाँ पे एक अकेला बाघ, एक अकेला पशु, दस हजार कामगार, समझ रहे हैं आप, अनेकों ग्रामवासी जो आसपास के जो गांव हैं उन मजदूरों का भोजन लाने वाले जो भोजन वगैरह लाते हैं, अच्छा पहाड़ के ग्रामीण जो संतरे, अखरोट, मिर्चा आदि वगैरह लेकर के टनकपुर मंडी में जाते हैं बेचने के लिए, इन सबको कितना आतंकित कर रखा था। ये सब इतने आतंकित थे कि इसके आतंक से युगांडा में जो रेलवे का काम होना था वो कहीं ठप ना हो जाए, ये डर था। इतना भयानक खौफ किसी एक पशु का जिसने पूरा एरिया थर्रा के रख दिया था, जिससे कांप के रख दिया था। अच्छा चलिए अब आते हैं कहानी पे। पच्चीस तारीख को ये दूसरे भैंसे को इन्होंने लिया और ये Thaak गांव की तरफ चल पड़े। रास्ते में इन्हें बागिन के पैरों के निशान मिले जो कल इनके पीछे पीछे कैंप तक आई थी। इनको थोड़ी निराशा हुई क्योंकि ये चीज़ क्लियर हो गई थी कि जब बागिन इनके पीछे आ गई है तो इसका मतलब वो भैंसे को नहीं मारा इसने, बा, बागिन ने, तो थोड़ी निराशा हुई। लेकिन ये इस बात को जानते थे कि यार अगर बागिन का पेट भरा हुआ है, उसे भूख नहीं है, तो वो जानवरों को नहीं मारती है, उसको शिकार नहीं करती है। आ, ये एक बाघ की टेंडेंसी है, अगर maneater भी है, अगर उसका पेट भरा हुआ है तो वो नहीं मारते हैं, बाघ शिकार एकदम से नहीं करता है। अब ये दूसरे जो भैंसे को लेकर के गए तो ये वही आम के पेड़ के पास पहुंचे जहाँ पे पानी था, वहाँ पे इन्होंने उसको छोड़ दिया। वहाँ पे हरी घास काफ़ी थी, वो अपना हरी घास चढ़ने लगा, ये आगे बढ़ गए। ये वही गांव के अंदर से निकले और फिर वहाँ से निकल करके वहाँ पहुँचे जहाँ पे पिछली रात को इन्होंने भैंसा बांधा था उसको देखने के लिए। तो वो जो है बड़े आराम से सोया हुआ था। वो बागिन उसके गांव से तो निकली थी, उसके बगल से निकल करके इनके पीछे लग गई थी। उसको उससे देख लिया था इनको भैंसे को बांधते हुए। तो इन्होंने उस भैंसे को भी उठाया और उठा करके उसको भी वही आम के पेड़ के पास लाए। वहाँ पे उसको जो है पानी वानी पिलाया, पानी वानी पिला करके उसको भी छोड़ दिया घास चढ़ने के लिए, हरी घास। करीब दो ढाई घंटे तक दोनों भैंसें अपना चढ़ती रही और वो ये एक अपना बैठ के उनको देखते रहे। उसके बाद फिर इन्होंने वो अपनी वाली जो पहली वाली जो पिछले कल वाली जो भैंस थी उस भैंस को उठाया और दोबारा फिर उस जगह पे ले गए और वहाँ पे उसको बांध दिया जहाँ पहले बांधा था। और वहीं पे इनकी नज़र पड़ी तो इनको वहाँ पे एक अखरोट का पेड़ दिखाई पड़ा। उस अखरोट के पेड़ पे मचान बांधा जा सकता था। अब यहाँ पे कुछ करने को तो रह नहीं गया था, तो ये जो है वापस अपने कैंप में आ गए। तहसीलदार ने भी क्या किया था, तीन भैंसों को रास्ते में अलग अलग जगह पे बांध दिया था और उस रास्ते में बांधा था जिस रास्ते में बाघिन आना जाना करती थी, जिस रूट को बाघिन ने अपना रूट बना रखा था उसी जगह पे उसने अपनी तीन भैंसें बांध दी थी। छब्बीस तारीख की सुबह ये बारी बारी से तीनों भैंसों को देखते हुए निकले। तीनों भैंसें सुरक्षित थी। अब ये Thaak की ओर चल पड़े। इनको रास्ते में दो पैरों के निशान दिखाई पड़े, एक ऊपर जाने के और एक नीचे आने के, यानी कि बाघिन एक बार ऊपर गई थी, नीचे आई थी, या नीचे आके फिर ऊपर गई थी। और दोनों समय बाघिन जो है भैंसों के पास से गुजरी थी, लेकिन उसने भैंसों को नहीं मारा ना भैंसों को खाया। अब ये सब घूम फिर करके वहाँ से जब वापस चुका पहुँचे तो वहाँ पे जो Thaak गांव के जो प्रधान थे और जो कुछ गांव वाले थे वो इनका इंतज़ार कर रहे थे। उन्होंने इनसे अनुनय विनय किया, मतलब रिक्वेस्ट करी कि साहब हमें अपने घरों से थोड़ा सामान वामान लाना है, बड़ी मेहरबानी होगी अगर आप हमारे साथ चलें और हम अपना सामान वामान ले लें और आप साथ में रहेंगे तो हमारी हिम्मत बधी रहेगी। तो इन्होंने मना नहीं किया और ये उनके साथ चले गए। अब वो लोग जो है अपना अच्छा Jim Corbett साहब ने क्या किया, अपने रस्से रस्से रख लिए जो इनको मचान बांधना था। इन्होंने अखरोट का पेड़ देखा पेड़ देखा था मचान बांधने के लिए, तो इन्होंने अपना रस्सी रस्सी ले ली थी। गांव वाले अपने अपने घरों से सामान निकाल रहे थे। इन्होंने बाकायदा सतर्क किया था कि किसी के घर में भी बाघिन हो सकती है, इसलिए बहुत अच्छी तरह से उस गांव के अंदर जाया जाए। तो ये उनकी पहरेदारी कर रहे थे और वो लोग अपने सब अपना सामान निकाल रहे थे। इन्होंने भी भैंसों को अपना चारा वारा दिया और वही ठूंठ से बांध दिया, और जो दूसरी भैंस थी उसको करीब आधा मील नीचे ले जाकर सड़क के किनारे बांध दिया। लोगों ने अपना अपना सामान ले लिया था और Jim Corbett साहब उनको फिर छोड़ने के लिए नीचे चुका तक आए और आके कुछ हल्का नाश्ता किया और Thaak की ओर फिर दोबारा से Thaak की ओर चल पड़े।
एक बात क्लियर हो गई थी कि भैंस को, ये बाघिन को जो है भैंसों से कोई इंटरेस्ट नहीं, भैंसों के ऊपर कोई उसका इंटरेस्ट नहीं था, कोई लगाव नहीं था, मतलब कोई इच्छा नहीं थी वो कि भैंसों को खाए। तो यही था कि उसको मैन कोई मानव चाहिए था खाने के लिए। अब ये इन्होंने क्या किया कि रास्ते में बैठने का निर्णय लिया। उस रास्ते में, जिस रास्ते में भैंस वो बाघिन आना जाना करती थी, और उस पर इन्होंने मचान बना करके बैठने का निर्णय लिया ताकि बाघिन को शूट कर सके। बाघिन के आने के संकेत इनको मिल जाते, क्योंकि घुरड़, काकड़, ये तीतर, बटेर या जो भी वहाँ पे आसपास के पक्षी हैं वो सब कुछ ना कुछ ऐसा माहौल क्रिएट करते कि इन्हें पता चल जाता, इन्हें शूट करने के लिए आसानी हो जाती। अब इन्होंने क्या किया, एक जुगाड़ और बनाया। इन्होंने एक बकरी के गले में घंटी बांध दी और उस बकरी को भी जो है रास्ते में बांध दिया कि उसकी घंटी की आवाज़ से भी इनको पता चलता रहेगा। और करीब चार बजे के आसपास ये पेड़ पर चढ़ गए। अपने आदमियों को इन्होंने आदेश दिया कि भाई आप तुम लोग जाओ और अगली सुबह आठ बजे आना। और सूर्यास्त का समय हो गया था, ठंडी ठंडी हवा चलने लगी। थोड़ी देर में जो है पानी बरसने लगा, तूफान आ गया, बहुत तेज पानी बरसने लगा। तो इन्होंने क्या किया कि जो इनका जैकेट था, कोट था, उसको ये निकालने लगे, तो उस निकालने की वजह से इनका मचान थोड़ा हिल गया, टेढ़ा हो गया। तो इनसे क्या हुआ कि इनको बैठने में बहुत तकलीफ होने लगी। थोड़ी देर के बाद में तूफान थम गया। ये तूफान तो थम गया, लेकिन ये जो है पूरी तरह बारिश में भीग गए थे। और सोलह घंटे तक ये भीगे हुए शरीर से उस मचान के ऊपर बैठे हुए हैं, जो असुविधाजनक है, परेशानी हो रही है जिस पे। लेकिन Jim Corbett साहब है भाई, इस कोई महान ऐसे ही तो नहीं बन जाता है। खैर आठ बजे के आसपास इनके लोग आए, ये नीचे उतरे, उतर के कैंप गए। कैंप जा कर के इन्होंने गर्म पानी से नहाया और पेट भर के कुछ खाया, और उसके बाद में अपने छह आदमियों को लिया और Thaak गांव की ओर चल पड़े। जो रात में बारिश हुई थी उस वजह से क्या हुआ था कि जितने निशान थे बाघिन के, जितने निशान थे पगमार या जो भी थे, सब मिट गए थे। अब बड़ी मुश्किल हो गई थी। और जिस पेड़ में ये बैठे हुए थे वहां से दो सौ गज ऊपर इनको बाघिन के नए एकदम ताजे पांव के निशान मिल गए। बाघिन जो है वो जंगल से निकल कर वो भी Thaak की ओर चली गई थी। अब ये बहुत सावधानी के साथ जो है पहले भैंसे की ओर गए, वो आराम से सोया हुआ था। बाघिन ने उसके पास से एक चक्कर लगा करके वो एक तरफ को चली गई थी। उसके जो पदचिन्ह थे वो पहाड़ की ओर जाते हुए दिखाई पड़ रहे थे कि वो पहाड़ की ओर चले गए हैं।
Jim Corbett साहब भी उसका पीछे पीछे करते हुए अपनी दूसरी भैंस को देखने के लिए चले गए, क्योंकि वही रूट वहीं की तरफ जा रहा था। तो जब ये दूसरी भैंस के पास पहुंचे तो इन्होंने देखा कि वहाँ पे जो है मैकपाई आवाज़ कर रही हैं, मैकपाई आवाज़ करते हुए नीचे की तरफ उड़ गई हैं। तो मैकपाई के वहाँ पे होने के दो ही संकेत थे कि या तो भैंस, पहला भैंस मार दी गई है, और दूसरी ये थी कि वो आधी खा ली गई है और आधी वहीं पे है, उसे उठा के ले जाया नहीं गया है। और तीसरी बात ये थी कि बाघिन वहाँ पे नज़दीक नहीं है। अगर बाघिन नज़दीक होती तो मैकपाई जो है कभी हिम्मत नहीं करती शिकार खाने की। तो बाघिन वहाँ पे नहीं है। बाघिन ने भैंस को थोड़ा सा खाया था और रास्ते से थोड़ा सा हटा दिया था। और जब Jim Corbett साहब ने उसका निरीक्षण किया तो इन्होंने देखा कि इसको जो है बाघिन ने नहीं मारा है, ये सांप के काटने से मरी है। ये जो बेल्ट थी, इस ये एरिया जो है जो अपना कोबरा होता है, नागराज जिसको बोलते हैं, उसके लिए फेमस था। यहाँ पे बहुत ज़्यादा संख्या में कोबरा मिलते थे। कोबरा सांप की संख्या यहाँ पे बहुत ज़्यादा थी। जंगल था ये पूरा, कोबरा सांपों का एक जंगल था यहाँ पे। ये कहना चाहिए इस जंगल में कोबरा सांपों की संख्या बहुत ज़्यादा थी, ये कहना चाहिए। जब भैंस को मरा हुआ देखा था तो बाघिन ने उसको खा लिया और वो उसे ले जाना चाहती थी, लेकिन वो रस्सी को नहीं तोड़ा पाई। उसने क्या किया, सूखे पत्ते थे जो आसपास के, उससे उसको ढक दिया कि चलो मैं आऊंगी बाद में और इसको खाऊंगी। और उसके बाद वो Thaak की ओर चली गई थी। अब उनका बाघ जो है वो सड़े हुए मांस को नहीं खाता है, लेकिन किसी दूसरे जीव द्वारा मारे गए मांस को खाने में परहेज नहीं करता है। भूख लगी हो तो तुरंत खा लेता है। अगर उसे कहीं मांस मिल जाए, कोई जानवर मिल जाए मरा हुआ, उसे खा लेता है, लेकिन अगर सड़ा हुआ मांस है तो नहीं खाता है। ये किस्सा सुनाते हैं कि एक बार Jim Corbett को एक मरा हुआ तेंदुआ दिखा। अगले दिन ये चाकू लेकर के उसकी खाल उतारने के लिए गए, तब तक उस तेंदुए का दो तिहाई मांस जो है एक बाघ खा चुका था। तो इस बारे में इनको पता था कि बाघ इन दूसरे का मारा हुआ बाघ जो है खा लेता है। जब ये चुका की तरफ जा रहे थे तो इन्होंने जो रात में मचान था उसको खोल दिया था, जिसमें इन्होंने रात बिताई थी उसको खोल दिया था। इनके दो आदमी एक बादाम के पेड़ में चढ़ के इनके लिए बैठने की जगह बनाने लगे, क्योंकि बादाम के पेड़ में मचान बांधने लायक जगह नहीं थी, मतलब मचान बांधना मुश्किल था उस पर, तो वो जगह बनाने लगे। और चार आदमी जो है वो नौले की तरफ चले गए इनके लिए वहाँ से पानी लाके इनके लिए चाय बनाने के लिए। वो आए, उन्होंने चाय वाय बनाई, चाय के साथ इन्होंने बिस्कुट और चाय वगैरह ली, वही इनको वही इनका नाश्ता था, वही इनका रात का डिनर भी था, और वही कल तक के लिए उनका जो भोजन था वो यही था, कुछ बिस्किट और ये एक कप चाय, क्योंकि अब इनको सारी रात पेड़ पे बैठना था। इनके आदमियों ने जो वो मचान बांधा था वो रस्सियों से कई घेरे बना करके, जो मतलब इनके बैठने का स्थान बना था, रस्सी को कई घेरे दे करके बनाया था, और उसमें से उन्होंने उनके पाँव को आराम मिले उसके लिए भी जो है कुछ ऐसा इंतजाम कर दिया था रस्सियों का कि पाँव भी आराम से फंसे रहें, निकले ना, और पाँव को आराम भी मिले। इनके आदमी इनके साथ रुकना चाहते थे, लेकिन इन्होंने उनको मना कर दिया, बोले नहीं आप लोग चुका जाइए, क्योंकि Thaak में रहना बहुत रिस्की हो सकता था और ये किसी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहते थे। इन्होंने अपने आदमियों को भेज दिया, ये आराम से उस पेड़ के ऊपर चढ़ के उस सीट पे बैठ गए, और जो उस पेड़ के जो पेड़ में जो लताएं थी और जो पत्ते थे उससे इन्होंने पूरा अपने आप को कवर कर लिया, अपने आप को ढक लिया। सिर्फ अपनी आंखों के सामने एक छोटा सा एक एरिया खुला छोड़ा, एक छेद सा रखा जिससे कि ये देख सके, जहाँ पे इनसे इनको वो भैंस भी दिख रहा था और वो रास्ता भी दिख रहा था जिस रास्ते से बाघिन अपना आना जाना करती थी। इनके आदमियों के जाने के कुछ देर के बाद में दो मैकपाई कहीं से उड़ते हुए आए और वो मांस को खाने लगे, और वो इतना शोर करते हैं और उन्होंने अपना शोर करते हुए और मैकपाई को भी बुला लिया, वो भी सब जो है जुट गए खाने के लिए। अब इनको थोड़ा ये हो गया कि भाई मैकपाई आए हैं तो मैं थोड़ी देर आराम से सो सकता हूँ, तो लिहाजा ये थोड़ी देर सो गए, क्योंकि ये पक्का पता था अगर बाघिन आएगी तो मैकपाई कॉल करते हुए यहाँ से एक अलर्ट कॉल देते हुए यहाँ से उड़ जाएंगे, तो इनको पता चल जाएगा, ये जग जाएंगे और निशाना ले लेंगे बाघिन का। ये इनका अपना एक विचार था, जो कितना सही होने वाला था ये अभी कुछ नहीं कहा जा सकता है। अब मैकपाई चले गए थे, अब इनकी पहरेदारी शुरू हो गई थी। अभी भी काफ़ी उजाला था और ये बड़े आराम से गोली चला सकते थे। थोड़ी देर बाद चांद भी निकल के आ गया था। पिछली रात जो बारिश हुई थी उससे जो है आसपास की डस्ट को, जितनी एटमॉस्फेयर में जो डस्ट फैली रहती है उस डस्ट को जो है बारिश की वजह से सब बैठ गई थी, तो विज़न क्लियर हो गया था। और मून लाइट में अब एक, इनको एकदम साफ साफ दिख रहा था कि डेढ़ सौ गज दूर खेत में अगर सांभर और उसके दो बच्चे गेहूं चर रहे हैं तो ये यहाँ से देख रहे थे उनको, तो इतनी विजिबिलिटी इनकी क्लियर हो गई थी। तो जो भैंसा था वो इनसे करीब बीस गज की दूरी पर था और अगर बाघिन आती तो ये बाघिन को बड़े आराम से शूट कर सकते थे। इनके लिए सब कुछ इनके फेवर में था, उजाला, neat and clean atmosphere, range, सब कुछ इनके पास में था। और बाघिन का आना भी निश्चित था क्योंकि शिकार है उसका वहां पे। दो घंटे और बीत गए। जो सांभर था चरते चरते उसके दो बच्चे और वो चरते चरते इनके नज़दीक आ गया था और करीब पचास गज की दूरी पे था। तभी एक काकड़ बोला, भौंका, और जैसे ही काकड़ बोला एक भयानक चीख से वातावरण थर्रा उठा। एक भयानक चीख पूरी वादी में गूंज गई, एक भयानक चीख। Jim Corbett साहब को यह लगा कि मेरे आदमी के ऊपर अटैक हो गया, ये पेड़ से कूद के कूदने ही वाले थे कि अचानक इनके दिमाग में आया, अरे मैंने तो खुद अपने आदमी को गिन के भेजा हुआ है, तो ये चीखा कौन? कहीं ऐसा तो नहीं कि कोई गांव के अंदर रह गया हो गांव वाला। लेकिन इन्होंने तो, इनको याद है कि मुखिया से लास्ट में चलते टाइम गिनती करवाई थी, तो गांव वाले भी कोई नहीं थे और इनके आदमी भी कोई नहीं थे, तो चीखा कौन? और ऐसा नहीं कि चीख सिर्फ इन्होंने सुनी हो, वो सांभर ने भी सुनी, काकड़ ने भी सुनी। काकड़ ने जो है भौंकना बंद कर दिया था उस चीख के बाद, और सांभर ने जो है अपने बच्चों के साथ वहां से दौड़ लगा दी थी। और गांव पूरी तरह खाली, और इतनी दर्दनाक चीख किसकी हो सकती है, ये बड़ा सोचने वाला और बड़ा परेशान होने वाली बात इनके लिए हो गई थी। दो दिन पहले जब इन्होंने Thaak वालों के साथ आए थे उनका सामान निकलवाने के लिए, तो इन्होंने उनसे पूछा था, भाई आप लोग ये घर अपना खुला छोड़ के जा रहे हैं क्या ये सब? तो उन्होंने कहा था, देखिए साहब, हम लोग हैं माँ पूर्णागिरी के पुजारी, हम लोग माँ की सेवा करते हैं, उनके दरबार के हम सेवादार हैं, तो किसी की हिम्मत नहीं है माता के रहते हमारे घरों के अंदर बदनीयती से या बद उससे या मतलब चोरी या कुछ ऐसा करने की कोई सोच भी सके। और दूसरी चीज़, चोरी करने तो कोई वैसे भी नहीं आ सकता, क्योंकि इस बाघिन का जो यहाँ पे इतना भयंकर आतंक फैला हुआ है, इसे चोरी करने के लिए तो अच्छे से अच्छा इंसान नहीं आ सकता है। अच्छा, इन्होंने चीख दोबारा नहीं फिर इनको सुनाई पड़ी। एक कांकड़ जो कुछ दूरी पर चल रहा था वो भौंका और भाग भाग गया। उसके एक मिनट के बाद में बाघिन भी बड़ी जोर से दहाड़ी। अब बाघिन जो है गांव से निकल गई थी और आगे बढ़ रही थी। एक बात तो निश्चित थी कि वो मांस खाए चाहे ना खाए, वो निकलेगी यहीं से, मार्ग यही है। तो लिहाजा Jim Corbett साहब जो है अपनी राइफल को लेकर के तैयार, घोड़े पे उंगली, आंखें बिल्कुल रास्ते पे करके बैठ गए, बिल्कुल तैयार हो गए कि जैसी दिखेगी उसको शूट कर दूंगा।
कई घंटे हो गए, बाघिन नहीं आई और ये वैसे ही बैठे हैं। रात बीत चुकी थी, सूर्योदय होने को हो गया था। सूर्योदय हुआ तो इनके आदमी भी आ गए। उन्होंने आकर के चाय बनाई और उन्होंने चाय पी और बड़ी तेज़ी तेज़ी से पीने लगे। तो इनके आदमियों को बड़ा ताज्जुब हुआ कि कॉर्बेट साहब इतनी तेज़ी तेज़ी से चाय कभी नहीं पीते थे, आज ये ऐसे कैसे चाय पी रहे हैं। असल में Jim Corbett साहब को डर था कि बाघिन कहीं आसपास ही है और वो कहीं भी छुपी हो सकती, कहीं से भी अटैक कर सकती है, क्योंकि रात दस बजे के बाद से उसकी कोई पोजीशन पता नहीं चल रही थी। ना तो कहीं पे कोई काकड़ बोला था, ना कहीं कोई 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 और कोई आवाज़ आई थी, और ना कोई मैकपाई वगैरह ऐसे जीव आए थे जो भैंसों को खाने के लिए आए। तो ये डर इनके अंदर था। खैर, ये अपने कैंप वापस लौटे और जब ये कैंप पहुंचे तो सारे लोग वहाँ पे मौजूद थे जो जानना चाह रहे थे कि क्या हुआ, बाघ को मार दिया या क्या हुआ, रात भर क्या हुआ। तो वहीं पे मुखिया भी बैठा हुआ था। तो Jim Corbett साहब ने मुखिया को बुलाया और एक तरफ ले गए और एक तरफ ले जाके उससे पूछा कि भाई क्या तुमने देखा था उस आदमी को जब बाघ ने उस आदमी के ऊपर अटैक किया? तो मुखिया ने बोला नहीं साहब, देखा तो नहीं था। तो बोले तुम्हें कैसे पता चला कि आदमी के ऊपर बाघ ने अटैक कर दिया है? बोले साहब मुझे उसकी जो है चीख सुनाई पड़ी, वो बहुत दर्दनाक तरीके से चीखा था। तो उन्होंने कहा था अच्छा, दर्दनाक तरीके से चीखा था, तुम बता सकते हो कि वो किस तरह की चीख थी, कुछ उसकी नकल कर सकते हो? तो मुखिया ने एक नकल करी, एक चीख की आवाज़ निकाली जो काफ़ी हद तक उससे मिलती जुलती थी जो आवाज़ इन्होंने रात में सुनी थी, जिसको सुन के वो हिरन भाग गए थे, काकड़ ने भौंकना बंद कर दिया था। सॉरी, इस आवाज़ के बारे में उन्होंने मुखिया से बात करी कि यार मैंने ऐसी ऐसी आवाज़ सुनी रात में, किसकी हो सकती है? उन्होंने साहब हमारे गांव के तो जितने निवासी सब सही हैं, Jim Corbett साहब के भी आदमी सब सही हैं। तो ये एक रहस्य था जो आज तक रहस्य है कि वो आवाज़ किसकी थी। फाइनली Jim Corbett साहब ने अब ये मान लिया था कि ना तो उन्होंने कोई आवाज़ सुनी, ना वहाँ से सांभर भागे, वो हिरन भागे, ना ही काकड़ ने भौंकना बंद किया। दोस्तों मेरे को समझ में कोई आइडिया नहीं आया, मेरा वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, उसके लिए क्षमा चाहता हूँ। लेकिन ये थोड़ा सा आँख की दिक्कत और उसके वजह से मुझे लग रहा था कि कहानी शुरू कर दी है तो इसको यहाँ पे तक कर लूँ, इसके आगे अब मैं एक दो दिन के बाद थोड़ा सा इसमें आराम मिल जाए फिर सुनाता हूँ। और दोस्तों जो पहली बार वीडियो में आए हैं, अगर उन्हें पसंद आई हो तो सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, कमेंट कर दें। लाइक कमेंट तो जितने मेरे मित्र हैं सभी से कहूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा कर दें। और दोस्तों ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं खींचूँगा, परमिशन लेता हूँ आप सबसे। जय बद्री विशाल, जय उत्तराखंड, जय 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 माँ भारती।